2024 लोकसभा चुनाव से पहले गोदी मीडिया को बड़ा झटका लग गया। एक तरफ गोदी मीडिया के 14 नफरती एंकरों को बॉयकॉट किया गया, तो दूसरी तरफ chief justice of India DY Chandrachud ने भी गोदी मीडिया पर बड़ा एक्शन ले लिया। Supreme Court ने गृह मंत्रालय को अल्टीमेटम दे दिया है कि वह मीडिया पर रिपोर्ट तैयार करे। यानी एक तरफ इंडिया और Supreme Court ने भारतीय जनता पार्टी की, मोदी जी की नींदें उड़ा दी है और गोदी मीडिया या मोदी मीडिया को इंडिया गठबंधन के साथ-साथ चंद्रचूड़ से भी बड़ा झटका लगा है। क्या है पूरा मामला, बताएंगे आपको कि किस अंदाज में डीवाई चंद्रचूड़ ने गृह मंत्रालय से रिक्वेस्ट किया है या सतर्क किया है कि मीडिया पर सख्ती बरतने की बेहद जरूरत है। तो वहीं इंडिया गठबंधन ने भी जो है कि पूरी तरह से मीडिया को बॉयकॉट करने का, नफरती एंकरों को बॉयकॉट करने का ऐलान कर दिया है। तो पूरी तरह से गोदी फौज पर गाज गिर गई है। पूरा मामला मैं विस्तार से आपको वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, जो मैंने कहा था वही हुआ और यही होना था, क्योंकि ये नफरती एजेंडा ज्यादा समय तक नहीं चल सकता। इंडिया गठबंधन ने तो धमाका कर ही दिया। बड़ी हिम्मत चाहिए इसके लिए कि एकजुट होकर के सभी पार्टी एकजुट होकर के 14 एंकर्स को, 7-8 न्यूज चैनलों ने चैनलों के नफरती डिबेट शो को बॉयकॉट करना कोई आम बात नहीं है। इंडिया गठबंधन ने वो कर दिखाया जो आपको, हम सबको बहुत पहले करना चाहिए था और इन लोगों को भी करना चाहिए था। इंडिया गठबंधन का ये सबसे बड़ी स्ट्राइक है मीडिया पर, गोदी मीडिया पर, नफरती एंकरों पर यह सर्जिकल स्ट्राइक है। इंडिया गठबंधन के सभी पार्टी ने ट्वीट के जरिए इस बॉयकॉट का ऐलान किया। The decision taken by the India Coordination Committee In its meeting on September 13, 2023, the India parties will not send their representatives on the shows and events of the following anchors: Aditya Tyagi, Aman Chopra, Amish Devgan, Anand Narasimhan, Arnab Goswami, Ashok Srivastav, Chitra Tripathi, Gaurav Sawant, Navika Kumar, Prachi Parasar, Rubika Liaquat, Shiv Aroor, Sudhir Chaudhary and Sushant Sinha. दोस्तों, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेरा ने ट्वीट करते हुए लिखा कि रोज शाम 5 बजे से कुछ चैनल्स पर नफरत की दुकानें सजाई जाती है। हम नफरत के बाजार के ग्राहक नहीं बनेंगे। हमारा उद्देश्य है नफरत मुक्त भारत तैयार करना। बड़े भारी मन से यह निर्णय लिया गया है कि कुछ एंकर्स के शोज और इवेंट में हम भागीदार नहीं बने। हमारे नेताओं के खिलाफ अनर्गल टिप्पणियां, फेक न्यूज आदि से हम लड़ते आए हैं और लड़ते रहेंगे, लेकिन समाज में नफरत नहीं फैलने देंगे। मिटेगी नफरत, जीतेगी मोहब्बत।
Supreme Court ने गृह मंत्रालय से गोदी मीडिया को लेकर के दो महीने के भीतर रिपोर्ट मांगी है। CJI ने अमित शाह की मंत्रालय से कहा है कि आप मीडिया के लिए मैनुअल तैयार करें, यानी मीडिया को किस तरह से काम करना चाहिए, किस तरह की डिबेट प्रस्तुत करनी चाहिए या किस तरह की खबरें दिखानी चाहिए जो फेक ना हो, प्रेस की आजादी को बरकरार रखते हुए मीडिया के लिए एक मैनुअल तैयार करें। और इस बात का ध्यान रखना होगा कि कोई खबर दिल्ली पुलिस द्वारा मीडिया को लीक ना कर दी जाए। 2024 चुनाव से पहले एक तरफ इंडिया गठबंधन ने, एक तरफ Supreme Court ने गोदियों पर सीधा सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया है। Supreme Court ने आरोपियों के अधिकार पर बात करते हुए कहा कि media trial करके किसी को फंसाना गलत है। इसके अलावा कोर्ट ने इस मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के इनपुट पर विचार करने के निर्देश दिए। Supreme Court ने कहा है कि यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि किसी भी खुलासे का media trial ना हो, ताकि आरोपी को पहले ही अपराधी नहीं माना जा सके। दोस्तों, आपको रिया चक्रवर्ती का केस तो याद होगा, आर्यन खान का वो केस अच्छे से याद होगा कि किस तरह से media trial करके जो है media trial के जरिए पहले तमाम पत्रकारों ने किसी आरोपी को दोषी ठहरा दिया, रिया चक्रवर्ती को, आर्यन खान को दोषी ठहरा दिया। साथ में राष्ट्रीय मानवाधिकार पर भी Supreme Court ने मीडिया को दायरे में रखा जाए, इसके लिए गृह मंत्रालय को रिपोर्ट सौंपने को कह दिया है और एक मैनुअल तैयार करने को भी कहा है। इसके अलावा मीडिया में जिस तरह से नफरती खबरें चलती है, नफरती खबरों को परोसा जाता है, जिस तरह से फेक न्यूज फैलाई जाती है, उस पर भी लगाम लगाने के लिए सरकार को, गृह मंत्रालय को सख्त होने के लिए Supreme Court ने कह दिया है। यानी अब मामला पूरी तरह से हाथ से बाहर हो गया है। दोस्तों, 2024 चुनाव के लिए मोदी जी के लिए प्रचार करने वाला सबसे बड़ा खंबा अगर कोई है तो वो है गोदी मीडिया। गोदी मीडिया क्या करती है? एंकर जो है वो पूरी तरह से जो है भारतीय जनता पार्टी का एजेंट बन जाता है। चाहे आप रुबिका लियाकत को ले लीजिए, चाहे आप सुशांत सिन्हा को ले लीजिए, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, सुधीर चौधरी, इनके डिबेट पर, इनके प्राइम टाइम पर आपको ये कभी दिखाई नहीं देगा कि ये सारे पत्रकार पत्रकारिता करते हुए नजर आ रहे हो। इनका काम ही है विपक्ष को गाली देना, विपक्ष को कोसना और सरकार से एक सवाल ना पूछना। अगर विपक्ष पूछ ले तो चट्टान की तरह, ढाल की तरह वो सरकार के सामने, भारतीय जनता पार्टी के सामने, मोदी जी के सामने खड़े हो जाते हैं कि नहीं, मेरे आका को कुछ मत बोलिए। अगर 2024 चुनाव से पहले इन पत्रकारों के लिए मैनुअल तैयार की जाती है, जैसा कि CJI chandrachud ने अमित शाह के मंत्रालय से कहा है, ऐसा कितना होगा ये आगे चल के देखना दिलचस्प होगा। और साथ ही साथ इंडिया में कितने सारे पार्टी हैं आप अच्छे से जानते हैं, कांग्रेस है, एनसीपी है, आम आदमी पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस है, आरजेडी है, तमाम तमाम जो बड़े-बड़े नेशनल हो या रीजनल पार्टीज हो, कोई भी ऐसी डिबेट पर आने से अब से इनकार करेगी, कोई भी पार्टी। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि इनकी दुकानें तो चलने वाली नहीं है और नफरत की दुकानों को बंद करने के लिए ही इंडिया अलायंस ने इतना बड़ा फैसला लिया। और ये इस ये फैसला लेने के लिए ना गट्स की जरूरत है, जो इतने तमाम जो पार्टियां हैं ये मिलकर, इंडिया अलायंस ने मिलकर लिया है। तो वहीं दूसरी तरफ जो है Supreme Court ने भी मीडिया की नफरती एजेंडे पर कहीं ना कहीं रोक लगाने की, कहीं ना कहीं अंकुश लगाने की जीतोड़ कोशिश में जुटा हुआ है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि इनकी दुकानें कब तक बंद होती है। लेकिन आपसे मैं अपील करूंगी कि आप भी गोदी मीडिया या ऐसे पत्रकार या ऐसे डिबेट देखना छोड़ दीजिए जहां सिर्फ और सिर्फ खबरों के नाम पर नफरत परोसा जाता है, जहां खबरों के नाम पर झूठ फैलाई जाती है। अगर आपको पत्रकारिता, अगर आपको सच्ची खबरें चाहिए तो देशनीति जैसे स्वतंत्र मीडिया का साथ दीजिए, हमारे जैसे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ हो सके तो थैंक्स ऑप्शन का इस्तेमाल करें, क्योंकि आपके सहयोगिता से आप मीडिया को, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को आजाद रख पाएंगे। तो हो सके तो थैंक्स ऑप्शन का वीडियो के अंत में इस्तेमाल करें। और इस पूरे विषय पर जैसे CJI ने गृह मंत्रालय को नोटिस जारी किया और साथ में कहा कि मीडिया पर कहीं ना कहीं प्रेस की आजादी को बरकरार रखते हुए मैनुअल बनाया जाए, नफरती एजेंडे पर रोक लगाया जाए, तो वहीं इंडिया अलायंस ने भी साफ कर दिया कि इन चौदह एंकरों के जो डिबेट शो है वहां हमारे कोई भी पार्टी के कोई भी प्रवक्ता, कोई भी नेता नहीं मौजूद होंगे। इस पूरे विषय को आप किस तरह से देखते हैं, कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ शेयर करें। बाकी ऐसी तमाम खबरों को पूरी पड़ताल के साथ पाने के लिए, निष्पक्षता के साथ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। DeshNeeti को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।